अरे भाई साब आप छुपकर क्यों आ रहे हैं तो वोट तो करते जाएए अरे अगर आप लोग वोट नहीं करेंगे तो बहुत भारी पड़ेगा जिस तरहां मंगल लक्षमी में मंगल को भारी पड़ गया है जी हां लक्षमी का साथ देना उसको भारी पड़ गया है उसकी स आसुमा मंगल को मंगल के माइके में छोड़ कर आ गई है तो अपना वोट व्यर्थ ना करें जरूर वोट करें ये आपका कर्तव्य है याद दिला दे सास बहु और सासिश की पूरी टीम की ओर से की वोट फॉर S.B.S. जर्जी रिच्ते के लिए वो जड़ा वंगल कर दो अपने में सुझा है हम जैसे लड़के मिलेंगे तुब बहरो को हैसान मानो हैसान कि अम्मा ने मेरी शाही तुम से करवाते हैं माँ करो यार माँ करो बहुत बढ़ी कर्ती हो ने पिसे जाओ अपने मां के गाचा वही ठीक अपने अपनी सासु मा को तो दुखी किया ही अब आपने आदित को भी गुस्सा दिला दिया है अब आप तो बस चाती थी कि किसी तरह से लक्षमी का रिष्टा हो जाए लेकिन एक बार फिर आपने इस रिष्टे को ठुकरा कर गल्ती कर दी है और इस बार जो ठेज पहुची है वो किसी और को नहीं बलकि आपकी सासु मा को पहुची है और इस वजह से अब जो बबाल ह होगा वो तो कोई भी रोक नहीं पाएगा क्यों आई हो तुम वापस जाओ यहां से मुझे ने का रहे हैं अब मंगर मुझे तो यकीन है आपने ये तो नहीं सोचा था जो हो गया है क्योंकि अब आपके घरवाले आपको ही ठुकरा कर वहां से आपको छोड़कर चले जा रही है और आप कुछ नहीं कर पा रही है आज पहली बार ऐसा हुआ कि मंगल ने कुसुम की बात को ठुकराया जबकि ठुकराने को कई तुक ही नहीं बनता था मतलब कार्थिक ऐसा लड़का नहीं था पहले दो बार रिष्टा तूट चुका है लक्षमी का जिसके कारण बहुत ही जैन्यूइन थे लेकिन आज तीसरी बार मंगल ने खुद लक्षमी का रिष्टा तोड़ा है मंगल ने सिर्फ लक्षमी का रिष्टा ही नहीं तोड़ा बर कुसुम का दिल भी तोड़ दिया है क्योंकि जो सासुमा इतना सपोर्ट करती है पूरी दुनिया से लड़ती है सब कहते हैं कि इतना सर पे चड़ाया है तो एक दिन तुम्हें रंग दिखाएगी अपना और आज वो दिन आ गया आज हमें बहुत ही अमारे स्वाभी मन को ठेस पहुची है अब लक्ष्मी भी अपनी दीदी की मदद करना चाती है लेकिन चाची जी उसे रोग देती है क्योंकि जो भी हुआ है वो उसी की वजह से तो हुआ है और अब इसका भुक्तान मंगल कर रही है जिसकी वजह से चाची जी उसे घर के अंदर ले जाकर खूब सुनाएंगी वैसे मंगल हम तो चाते हैं कि आपके साथ सब कुछ ठीक से रहे लेकिन फिलाल आपको अपने घर पर भी ध्यान देना पड़ेगा क्योंकि सासुमा आज तो बहुत ही ज्यादा भड़क गई है और अब तो उन्होंने कह दिया है कि तुम ही रखो अपनी बेहन का खयाल अब मंगल अपनी गल्ती को कैसे सुधारेगी और कैसे अपनी बात को सबी घर वालों के सामने रखेगी यही तो देखना काफी इंट्रस्टिंग होगा मुमई से भुवन शेंग के साथ एबी पी निउस रिपोर्ट एबी पी निउस आपको रखे आगे